जब मैंने YouTube पर वीडियोस बनाना शुरू किया था तो मैं बहुत ही बकवास वीडियोस बनाती थी। फ्रॉम ओवर एक्टिंग की दुकान, जैसे कि ये क्लिप है,
हमारे बच्चों की ज़िंदगी में। हम आज आपको ये ज़रूर बताएंगे कि किन तरीकों से आप अपने बच्चे की इम्यूनिटी बढ़ा सकते हैं और उन्हें स्वस्थ रख सकते हैं सिर्फ चांदी के बर्तन से। सबसे पहली बात, चांदी।
टू इतना गंदा ऑडियो क्वालिटी कि मुझे कमेंट्स आते थे कि ये वीडियो को देखकर मेरा मन कर रहा है फ़ोन उठा के फेंक दूँ क्योंकि आवाज़ इतनी कम है, जैसे कि ये वीडियो।
प्रीतिका आप सबका स्वागत करती है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि प्ले स्कूल में डालने की सही उम्र क्या है। देखिए, प्ले स्कूल एक ऐसी।
पर उस समय भी मैं अपने काम से बहुत खुश थी और मैं जिसको भी मिलती, मेरे परिवार वालों को, मेरे फ्रेंड्स को, मैं अपना YouTube channel खोल खोल के उनको दिखाती रहती थी मोबाइल में कि देखो देखो मैंने मैंने ये मेरा वीडियो है, कैसा है कैसा है, इस तरह से, ताकि और ऑफ कोर्स वो आपके परिजन हैं तो वो कैसा भी होगे वो तारीफ़ ही करेंगे आपकी, आपके मुंह पे तो बोलेंगे नहीं कि अच्छी नहीं है, तो सब बोलते थे बहुत अच्छा है और मैं उसी में बहुत खुश थी। बट विद टाइम मुझे काफ़ी कुछ समझ में आया कि एक Youtuber बनने के लिए, एक यूट्यूब वीडियो बनाने के लिए ज़रूरी नहीं है कि आपके पास बहुत ज़्यादा स्किल्स हो, बहुत ज़्यादा महंगे महंगे सामान हो। ज़रूरत है कि आपका जो कंटेंट है वो सामने वाले को एकदम सही से पहुँचे। आपका जो नॉलेज है, आपका जो कंटेंट है, आपका जो इन्फॉर्मेशन है जो आप इस वीडियो के थ्रू शेयर करना चाहते हैं उस इंसान को जो मोबाइल पकड़कर अभी आपका ये वीडियो देख रहा है स्क्रीन के उस पार, वो मैसेज पहुंचाना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। ये सब मैं आपको क्यों बता रही हूँ, ये वीडियो है इस बारे में कि एक Youtuber बनने के लिए स्टार्टिंग में क्या-क्या सामान चाहिए। तो ये सब कहाँ से आ गए? क्योंकि my dear friends, सिर्फ सामान से Youtuber नहीं बना जा सकता। सामान के साथ एक चीज़ और चाहिए और वो है Confidence. ये Confidence कि मेरा कंटेंट किसी की लाइफ में चेंज ला सकता है। आप कॉमेडी वीडियो बनाते हो, कोई बात नहीं, आपका अगर कॉमेडी वीडियो कोई देखे, सामने वाला हंसेगा, आपने उसके उसके चेहरे पे स्माइल लाई है, ये एक अचीवमेंट है। आपके इन्फॉर्मेशन वीडियो है, जैसे कि मैं बोल रही हूँ वैसा, तो उस इन्फॉर्मेशन से किसी ने कुछ सीखा है, आपने किसी के लिए कुछ अच्छा किया है। आपका म्यूज़िक वीडियो है, आप सिर्फ गाना गाते हो तो सामने वाला उस चीज़ को एंजॉय किया है। तो चाहे आपका जॉनर, चाहे आपका नीश कुछ भी हो, you are providing some value, और उसी वैल्यू को हम लोग कंटेंट बोलते हैं। हर टाइम बोलते रहते हैं कंटेंट कंटेंट कंटेंट, क्या होता है? यही है वो कंटेंट। आज का वीडियो दो पार्ट में डिवाइड होगा। सबसे पहले में मैं बताऊंगी कि जुगाड़ू क्या-क्या चाहिए, कि आपके पास जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग सामान है उससे आप बेहतरीन वीडियोस कैसे बना सकते हैं। दूसरा मैं आपको बताऊंगी कि अगर आप थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट करना चाहे तो थोड़े से अच्छे इक्विपमेंट्स लेके आप वैसे भी शुरू कर सकते हैं यूट्यूब वीडियोस। तो सबसे पहले हम लोग आते हैं जुगाड़ पे, जो कि एग्जैक्टली वही है जो मैंने किया था।
Jugaad में आपको एक तो कॉमन सी बात है, कैमरा की ज़रूरत नहीं है, आप फ़ोन से ही रिकॉर्ड कर सकते हैं। आपको पता है आज के डेट में जो हमारे पास फ़ोन है, वो जब एटीज़ में नाइन्टीज़ में मूवीज़ बनती थी ना, उससे भी ज़्यादा पावरफुल है। उस टाइम तो वो लोग उस कैमरा से पूरी की पूरी पिक्चर बना देते थे, हम लोग को तो सिर्फ एक वीडियो शूट करना है। तो ये कभी मत सोचना कि मेरे पास मोबाइल है तो मैं कैसे शूट करूँ, इतना अच्छा शूट नहीं होगा, मुझे कैमरा की ज़रूरत है। सेकेंड चीज़, मोबाइल तो हो गई, सेट कैमरा अपना हो गया। अब बात करते हैं ऑडियो की। ऑडियो ना एक एक यूट्यूब वीडियो का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। आप अगर ठीक से आपको अच्छे पिक्सल्स में दिखे ना दिखे, पर अगर आवाज़ कम होगा ना, आवाज़ नहीं सुनेगा ना, तो फिर वो वीडियो कितना ही अच्छे क्वालिटी में शूट किया हुआ हो, मैं तो बोलूँगी कई बार वीडियो से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि ऑडियो एकदम क्लियर हो। और ऑडियो क्लियर करने के लिए आप क्या कर सकते हो, ये देख रहे हो ईयरफोन्स, नॉर्मल ईयरफोन्स के यहाँ पे अपने इस तरह से बात करते हैं ना फ़ोन में ईयरफोन लगाकर, इसमें जो ये आपको यहाँ पे एक पॉइंट दिख रहा है, ये एक स्पीकर होता है, ठीक है। इससे आप, आप अपने फ़ोन को इस फ़ोन से कनेक्ट करो, इस ईयरफोन को, और जो वॉइस ओवर होता है कुकिंग रेसिपीज़ वीडियो में या कोई भी वीडियो में जब वॉइस ओवर होता है या ऑडियो रिकॉर्ड करना होता है, आप इससे बोलो, एकदम क्रिस्टल क्लियर आवाज़ आएगी, ठीक है। बहुत अच्छी आवाज़ आती है नॉर्मल से ईयरफोन से भी। बस आपको ये ध्यान रखना है, दो तीन सिंपल सी चीज़ें हैं, कोशिश करो तब ऑडियो रिकॉर्ड करने की जब आपके आसपास एकदम शांति हो। अगर रात के टाइम शांति होती है आपके घर में, बाकी टाइम में कुछ नॉइज़ आ रहा होता है, तो आप रात का टाइम सेलेक्ट कर सकते हो। जो भी टाइम आपको लगता है दोपहर का या इस टाइम पे घर में शांति है, मैं रूम बंद करके कर सकता हूँ, तो आप कर सकते हो। सेकेंड चीज़ आपको ध्यान रखना होगा, फ़ैन है ना ऑफ़ कर लिया करो जब आप आवाज़ रिकॉर्ड करते हो, वॉइस ओवर करती है, क्योंकि हम लोग ध्यान नहीं देते फ़ैन का। फ़ैन का काफ़ी हिसिंग नॉइस है जो आते रहता है अपने ऑडियो में, तो फ़ैन थोड़ा देर बंद कर लेना और कोशिश करना आसपास सब कुछ बंद हो जब आप वॉइस ओवर्स दे रहे हो। ये तो बात हो गई वॉइस ओवर्स की। अब थर्ड बात करते हैं स्टैंड की, कि कहाँ पे हम लोग अपने फ़ोन को रखें। अगर आप कोई भी मोबाइल की आजकल एक्सेसरीज़ की दुकान में जाओगे, 300 से स्टार्टिंग होकर 3000 तक के ट्राईपॉड्स मिलते हैं। अमेज़ॉन में, फ्लिपकार्ट में, हर जगह मिलता है। तो आप वैसे Tripod ले सकते हो शुरू करने के लिए। मेरा भी जो फर्स्ट Tripod था वो काफ़ी सस्ता वाला एल्यूमिनियम वाला था, तो अगर आप उसमें इन्वेस्ट कर सकते हो तो एक Tripod ले आओ। बहुत ज़्यादा स्टर्डी, बहुत स्ट्रॉन्ग होने की ज़रूरत नहीं है। किसी भी अ, सस्ते वाले Tripod में भी मोबाइल अच्छे से फिट हो जाता है। तो आप एक Tripod ले आओ, और अगर नहीं करना तो भी चलेगा, आप कोई बुक्स, आप कोई टेबल के ऊपर में किसी चीज़ के सहारा से इस तरह से आप लगा सकते हैं अपने फ़ोन को, या कोई आपके पास mobile stand है तो उसके ऊपर भी लगा सकते हैं।
तो ये तीन चीज़ बात हो गई, फ़ोन, ऑडियो, सब कुछ का। अब बात होता है एडिटिंग की। तो एडिटिंग की फ्री ऐप्स है ऑलरेडी मार्केट में, जैसे कि काइन मास्टर है, वीवा वीडियो, वीडियो शो, इस तरह के बहुत सारे ऐप्स हैं। उसमें प्रॉब्लम एक ही होती है कि साइड में वो लोग अपना वाटरमार्क देते हैं, लोगो देते हैं। अगर आपको वो लोगो नहीं चाहिए तो आपको वो ऐप ख़रीदनी पड़ती है। तो अगर आप सिर्फ अभी शुरुआत कर रहे हो तो मैं बोलूँगी इतनी चिंता मत करो कि लोगो है, लोगो नहीं दिखना चाहिए, मेरा प्रोफेशनल होना चाहिए। You are just starting out, होने दो। आपको लगा कि यू आप इसको लंबा टाइम तक करोगे तब आप आप ख़रीद लेना। और कई ऐप्स में तो ये भी ऑप्शन होता है कि अगर आप एक वीडियो ऐड देख लोगे तो इस वीडियो में आपका वाटरमार्क नहीं आएगा, तो आप वो भी कर सकते हैं। अभी सिर्फ शुरू कर रहे हैं, राइट? तो आप ये सब ऐप्स का यूज़ कर सकते हैं एडिट करके अपलोड करने के लिए। तो आपकी वीडियो शूट हो गई, आपकी वीडियो में ऑडियो अच्छा आ गया, आपका वीडियो एडिट हो गया और अब आपका एक Internet Connection के मदद से वीडियो अपलोड भी हो गया। तो इतनी सी सामान आपको चाहिए थी यूट्यूब पर वीडियोस बनाने के लिए। और जहाँ तक बैकग्राउंड वगैरह का सवाल है कि मेरे बैकग्राउंड अच्छा नहीं है, मैं कहाँ शूट करूँ, तो इतना नहीं सोचना है यार। पहले मैं फिर से मैं आपको अपने पुराने कुछ क्लिप्स दिखाती हूँ। मैं नॉर्मल रूम में ही शूट किया हुआ है, पीछे अलमारी दिख रहे होते हैं। कभी ऐसा है कि पीछे मैंने एक कपड़ा ख़रीदा था, उस कपड़े को पीछे लटका दिया और उसके आगे खड़े होके शूट कर रही हूँ। कभी मैं घर के वरंडे में बैठ के शूट करती थी, क्योंकि मेन था कि मेरे को मेरे कंटेंट से लोग आएंगे मुझे देखने के लिए। बैकग्राउंड अच्छा हो, सब अच्छा हो, बढ़िया बात है, पर अगर कंटेंट ही अच्छा नहीं होगा तो कोई मतलब नहीं है इतने खर्चा करके या फिर इतना सेटअप करके, राइट? तो I wanted to make sure of myself कि मैं इस काबिल हूँ या नहीं कि मेरे को एक सेटअप मिले। तो मैंने पहले अपने आप को प्रूव करना ज़्यादा ज़रूरी समझा कि इतना सब कुछ इन्वेस्ट करने से पहले सारे इक्विपमेंट्स वगैरह में पहले देख तो ले कि ये काम मैं कर पाऊँगी भी या नहीं लंबे टाइम तक। एनीवे, अब हम लोग दूसरे पार्ट में आते हैं। दूसरा पार्ट जो है हमारा कि अगर आप थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं तो क्या-क्या आप ले सकते हैं, आपको ईजी रहेगा। सबसे पहले वीडियो का मैं नहीं बोलूँगी अभी भी कि कैमरा ख़रीदो, क्योंकि फ़ोन में बहुत बढ़िया कैमरा होता है, तो फ़ोन कैमरा का तो मैं बोलने वाली नहीं। फिर भी आपको ज़्यादा ही खर्चा करने की इच्छा हो रही है तो आप ख़रीद सकते हो। सेकेंड चीज़ मैं आपको बोलूँगी कि आप बोया का जो M1 mic है, that is most affordable and very good mic. Boya का M1 mic मैंने काफ़ी टाइम तक यूज़ किया था। I think उसका दाम 1500 से 2000 के अंदर है। मैं ढूंढ के आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप उसको चेक कर सकते हो। आप वो माइक ख़रीद सकते हो। उसकी वायर बहुत लंबी होती है, एक बैटरी लगता है नॉर्मल सा उसमें, आप उसको मोबाइल से कनेक्ट करके आराम से कभी भी रिकॉर्ड कर सकते हो। आवाज़ क्वालिटी बहुत अच्छी है उसकी। अब आती है स्टैंड की बात। तो स्टैंड के लिए जैसे मैंने आपको बोला 300 से स्टार्टिंग होके 3000 तक आपके आपको जो भी लगे कि ये मेरे लिए सही है, अगर जैसे आप टेबल पे शूट करते हो तो जैसा मैं अभी, मैं टेबल मेरे सामने है तो मैंने ऐसा वाला Tripod लिया हुआ है, पर जब कभी-कभी कोई और एंगल में शूट करना होता है तो मुझे Tripod को खोलना पड़ता है। तो डिपेंडिंग ऑन कि आपका वीडियोस कैसा रहेगा, अगर आपके पास प्रॉपर जगह नहीं है कहीं Tripod रखने के लिए, आप कहीं पे अटका के करते हो तो इस टाइप का गोरिल्ला पॉड ले सकते हो जो कि पूरा मुड़ जाता है। और अगर आपको ज़्यादा डिटेल में समझना है कि आपके लिए परफेक्ट Tripod कौन सा होगा, तो एक Tripod पर ही मैंने वीडियो बनाए थे, उसमें मैंने सात आठ तरह के Tripod दिखाए हैं और ये भी समझाया है कि कैसे टाइप के Youtuber को कौन सा Tripod यूज़ करना चाहिए। उसका लिंक यहाँ मैं आई बटन में दे रही हूँ, आप देख सकते हो, एंड में भी डिस्क्रिप्शन में भी दूंगी, वहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं। और लास्ट जो एडिटिंग पार्ट है, अगेन आप किसी सॉफ्टवेयर में या किसी ऐप में इन्वेस्ट कर सकते हैं ताकि आपका जो आउटपुट है वो बेटर रिजल्ट आपको मिले, ज़्यादा प्रोफेशनल रिजल्ट आपको मिले। नेक्स्ट जो कि बैकग्राउंड का सवाल है, आप ग्रीन स्क्रीन में इन्वेस्ट कर सकते हो। वो स्टैंड होता है और एक ग्रीन पर्दा लटका हुआ रहता है, उसके आगे आप बैठ कर शूट करो। उससे क्या फ़ायदा होता है कि आप बैकग्राउंड चेंज करके कुछ भी लगा सकते हो। आपको आज लगाना है कि आप बीच के आगे बैठे हुए हो तो पीछे बीच का सीन आ जाएगा, आपको कल लगाना है कि माउंटेन्स के आगे बैठे हो तो वो भी आ जाएगा, और लगाना है कि बस एक रूम में ही बैठे हुए हो तो आप रूम की फ़ोटो, मतलब आपको जो भी लगाना है आप वो बैकग्राउंड लगा सकते हो। तो ग्रीन स्क्रीन आप खरीद सकते हैं, अगेन डिपेंडिंग ऑन कि आपके किस टाइप की वीडियोस होगी। और अगर ग्रीन स्क्रीन की ज़रूरत नहीं है आपको तो आप किसी भी प्लेन दीवार का, घर का कोई प्लेन दीवार में आप वॉलपेपर लगा लो। बहुत सारे वॉलपेपर्स आते हैं, बहुत ही अफोर्डेबल प्राइसेस में आते हैं। जो भी प्रिंट आपको अच्छा लगे वो वॉलपेपर लगाओ, सब खुद ही लगा सकते हैं, कोई ऐसा बात नहीं कि प्रोफेशनल की ज़रूरत है, लाके लगा लो, काफ़ी प्लेन अच्छा सा लगेगा आपका दीवार। और लास्ट में Internet Connection ऑफ कोर्स, जिसके बिना अपलोड कैसे करेंगे यार। तो बस इतनी सी चीज़ों की ज़रूरत है। पर जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ था इन सब में से उसको मत भूलिएगा, वो था Confidence. Confidence कि मेरा जो कंटेंट है वो किसी को हंसा सकता है, वो किसी का दिन बना सकता है, वो किसी को इन्फॉर्मेशन दे सकता है, वो किसी को खुशी दे सकता है, या उसके ज़िंदगी में किसी भी तरह का फ़र्क ला सकता है। ये Confidence होना चाहिए आपके कंटेंट में। आपको पता है जब आप कभी-कभी यूट्यूब में वीडियोस देखते हो तब आपको जो Youtuber है वो किसी प्रोडक्ट के बारे में बात करता है और कभी-कभी नीचे लिखा हुआ भी आता है स्पॉन्सर्ड वीडियो। तो स्पॉन्सर्ड वीडियो क्या होता है, ब्रांड डील्स क्या होती है, ये जो कंपनी उनको वो प्रोडक्ट्स भेजती है उस ऐड को करने के लिए वो कंपनी उनको कितना पे करती है, कोई आइडिया है आपको? इस वीडियो में मैंने इसके बारे में बात किया है, ब्रांड डील्स की सारी डिटेल्स आपको मिल जाएंगी इस वीडियो पे। तो मैं हूँ प्रीतिका लूनिया और आप देख रहे थे Captain Pritika Kadak Content। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। Thank you.